आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स को और जो ब्रेकिंग न्यूज़ ट्रेंड हो रहे हैं सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। निफ्टी और बैंक निफ्टी में देखेंगे कि आज काफ़ी तेजी दिखी, वहीं डाउ जोन इस समय माइनस में और एसजीएक्स निफ्टी देखेंगे तो 70 पॉइंट्स डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। अभी देखेंगे तो डाउन ट्रेंड तो बस एसजीएक्स में दिखता है, जब निफ्टी ओपन होती है तो वन साइडेड अप ट्रेंड ही दिख रहा है और I hope कि आप ये बुल मार्केट का मजा ले रहे हैं। आज एफआई देखेंगे तो मुझे लगता है कि लगभग one of the highest recent time का बाइंग दिखा है। वहीं देखेंगे डीआई ने सेलिंग करा और ओवरऑल 5000 करोड़ की फिर भी बाइंग टोटल देखने को मिली, जिसके कारण last three twenty ten fifteen minute में एक शार्प अप ट्रेंड दिखा है। यहाँ देखेंगे जीडीपी डाटा भी आते हुए दिखा, जो एक्सपेक्टेड नंबर्स थे उसी के आसपास रहा है। यहाँ देखेंगे 6.3 परसेंट रहे हैं और जो सीएनबीसी टीवी पोल के एक्सपेक्टेशन थे वो 6.4 परसेंट के आसपास का था। और इसके साथ ही देखेंगे तो यूएस में यहाँ देखेंगे जीडीपी ग्रोथ रेट भी आते हुए दिखा है, जो एस्टिमेटेड नंबर थे उसको बीट करते हुए दिखा है। और इसके साथ ही प्राइस इंडेक्स डाटा देखेंगे, यहाँ भी देखेंगे जो एस्टिमेटेड नंबर थे उसको बीट करते हुए दिखा है। ओवरऑल देखेंगे तो पटरी पे आते हुए यूएस डाटा के नंबर्स भी दिख रहे हैं, इकोनॉमिक डाटा के नंबर भी दिख रहे हैं। यहाँ निफ्टी में देखेंगे कि इस प्रकार से मार्केट पूरा दिन कंसोलिडेशन था, काफी बोरिंग लग रहा था। उसके बाद पिछले क्लोजिंग के 10-15 मिनट में चूंकि जो एफ एफ आई की बाइंग दिखी 9000 करोड़ की, इसके कारण एक शार्प रैली दिखा। और कल के लिए आपका जो लेवल होना चाहिए 800 यानी nineteen thousand eighteen thousand eight hundred एक मेजर रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर सस्टेन करता है तो कॉल के तरफ जाएंगे, पुट को भूल जाएंगे। और अगर इसके नीचे कहीं भी ओपन होता है तो 18,800 एक मेजर रेजिस्टेंस होगा और, और पुट के लिए आ सकते हैं और ये आपके लिए एसएल होना चाहिए। इसके साथ ही डिस्कस करें कल के मार्केट का, तो बैंक निफ्टी देखें तो इस समय काफ़ी कंसोलिडेट हो रहा है, 43,300 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो कॉल के लिए जाएंगे, पुट को इग्नोर करेंगे। वहीं डाउन साइड में देखें तो 43,250 के लेवल को ब्रेकडाउन करें तो ये three thousand forty three thousand three hundred आपका एसएल होगा और फिर जो है 42,800 तक के डाउन साइड भी दिख सकते हैं। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। इसके अलावा भी कुछ करी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।